भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज का आखिरी और निर्णायक मैच ब्रिस्बेन के गाबा मैदान पर खेला जा रहा है। मैच में टीम इंडिया के उपकप्तान Rohit Sharma को गेंदबाजी करते हुए देखा गया। वो तो हम वीडियो में आगे जाके देखेंगे ही, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी मेरी तरह टीम इंडिया के विस्फोटक बल्लेबाज Rohit Sharma के हैं बहुत ही बड़े फैन, तो वीडियो को दिल से लाइक करके अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाएं। चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। Rohit Sharma सलामी बल्लेबाजी के तौर पर तो खेलते ही है और इंटरनेशनल क्रिकेट में उन्हें गेंदबाजी करते हुए बहुत ही कम देखा गया। टेस्ट क्रिकेट में Rohit Sharma इससे पहले दो विकेट ले चुके हैं। रोहित ने चौंतीस टेस्ट मैचों में इससे पहले महज आठ बार गेंदबाजी की है। 2014 में इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने अपना पहला टेस्ट विकेट लिया था, जबकि 2014 में ही ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एडिलेड टेस्ट में भी एक विकेट ले चुके हैं। दरअसल मैच के दौरान टीम इंडिया के तेज गेंदबाज नवदीप सैनी चोटिल हो गए थे। उस समय सैनी की ओवर की एक गेंद बची थी। वह एक गेंद करने के लिए कप्तान Ajinkya Rahane ने उपकप्तान Rohit Sharma को बॉल थमा दी। Rohit Sharma ने अपनी एक गेंद पर सिंगल दिया। रोहित की गेंदबाजी का video international cricket council ICC के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से शेयर किया गया। रोहित को गेंदबाजी करते देख फैंस ने इस पर मजेदार कमेंट्स भी किए। एक फैन ने लिखा, अब कुछ देर के लिए टीम इंडिया के हेड कोच रवि शास्त्री भी गेंदबाजी करने के लिए आएंगे। इस पूरी सीरीज में टीम इंडिया खिलाड़ियों की चोट से परेशान है। इस मैच में तेज गेंदबाज नवदीप सैनी ने ग्रोइंग में दर्द की शिकायत की है और फिलहाल भारतीय कंट्रोल बोर्ड ने मेडिकल टीम उनकी जांच कर रही है। नवदीप सैनी की उस बची हुई गेंद को डालकर उनका ओवर कंप्लीट किया और ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो गया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में कुछ कमाल धमाल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.